आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं DNBC bank account के बारे में। बेसिकली आपका ये इंटरनेशनल लेवल पे बैंक अकाउंट ओपन होएगा। आप चाहो तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन भी कर सकते हो एंड आप चाहो तो आप अपना ग्लोबली जैसे कि इंडिया में रह के भी यूज कर पाओगे। बेसिकली इस बैंक अकाउंट को आप ट्रेवल के लिए यूज कर सकते हो। सो इस वीडियो में भाई पूरा कंप्लीट आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कैसे आप इसे यूज कर सकते हो, प्लस कैसे आप इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड केवाईसी कैसे वेरीफाई करना है, सब कुछ आप लोगों को जितना भी डाउट रहेगा सब कुछ मैं क्लियर कर दूंगा। इसका डेबिट कार्ड वगैरह क्या चार्जेस है, क्या फी है, जितना भी आप लोगों का क्वेश्चन रहेगा वो सब आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। सो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहना। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो हम आ चुका अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पे। सबसे पहले भाई आप लोगों को कंफर्म कर दो, लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है। सिंपल से जैसे कि आप यहाँ पे लिंक पे क्लिक करते हो सीधे चले जाओगे प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। आपका ये जो अकाउंट होने वाला है इंटरनेशनल लेवल पे आप इसे यूज़ कर सकते हो, आप इसे इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन भी कर पाओगे। एंड नीचे में आप यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो इसके बारे में यहाँ पे डिटेल दिया गया है। सो आप इसे चाहो तो रीड कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। बाकी यहाँ पे डाउनलोडिंग वगैरह यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये अभी क्या है भाई न्यू है, यहाँ पे अभी पाँच के डाउनलोडिंग यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिलेगा। एंड रेटिंग की बात करें, यहाँ पे अभी रेटिंग आप लोगों को शो नहीं किया जा रहा। सो इसके वेबसाइट पे हम बात करें, वेबसाइट पे जाने के लिए इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पे वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आप जाकर वेबसाइट पे भी चेकआउट कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आप लोग को मेल सपोर्ट मिलेगा, कोई भी अगर दिक्कत आता है सो मेल भी कर सकते हो। सो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे वेबसाइट ओपन कर रखा है। यहाँ पे आप लोग को व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहो तो कोई अदर क्वेरी करना चाहो सो कर सकते हो, ये कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, आप आसानी से इसमें कोई भी क्वेश्चन वगैरह पूछ सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को ग्लोबली भाई ट्रांजेक्शन कर सकते हो। एंड नीचे में आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है, आप यहाँ पे रीड करना चाहो कर सकते हो। मैं यहाँ पे कट करता हूँ। कट करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को बताया जरा इंटरनेट बैंकिंग भी आप लॉगिन कर सकते हो। नीचे में आप लोगों को पर्सनल अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा एंड यहाँ पे कॉर्पोरेट अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा एंड प्लस यहाँ पे और भी यहाँ पे नीचे में ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसमें अलग अलग अकाउंट है। प्लस यहाँ पे पेमेंट कार्ड का भी ऑप्शन है, जैसे कि इसके कार्ड का यूज करके आप भाई अलग अलग तरीके से पेमेंट कर सकते हो, जैसे ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हो गया, कार्ड स्वाइप हो गया, टैप एंड पे का फीचर्स रहता है, सब कुछ आप इसे यूज कर सकते हो। अब बात करें कि भाई इसका अकाउंट कैसे हम एक्टिवेट कर सकते हैं एंड कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो अकाउंट ओपन करने के लिए सिंपल से यहाँ पे देख लीजिए ओपन एंड अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हो। लेकिन भाई सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को डिटेल लेना जरूरी है, अकाउंट हम ओपन करेंगे तो इसमें हमें क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा। सो देखो अकाउंट ओपन करने से पहले सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे पर्सनल अकाउंट पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए ये आपका पर्सनल अकाउंट है, इस पे आप क्लिक करोगे तो एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा पर्सनल अकाउंट पे ही क्लिक करके अपना अकाउंट ओपन करना है। एंड नीचे में आप यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देख लीजिए बताया गया है इसमें आप लोगों को क्या है प्रीमियम सिस्टम है। यहाँ पे आप लोगों को जो फर्स्ट आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ये आपका फ्री है, यहाँ पे जीरो आप लोगों को कॉस्ट देना पड़ेगा, मेंटेनेंस चार्ज यहाँ पे जीरो है। एंड यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शंस क्या क्या मिलेगा ये देख लीजिए, फ्री ओपन अकाउंट का मिल जाएगा, फ्री मंथली मेंटेनेंस फी ये आप लोगों को रहेगा, कुछ भी यहाँ पे पैसा नहीं देना, नो हिडन फी एंड आपका ट्रांजेक्शन का पैसा नहीं लिया जाएगा, ट्वेंटी फोर सेवन इसका सिक्योर ट्रांजेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे और नीचे में स्क्रॉल करोगे तो spend in over most countries यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मतलब कि अलग अलग कंट्री में आप भाई स्पेंड कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को वो सब बारे में बताया गया है। एंड नीचे में स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को बताया जा रहा है यूरो में यहाँ पे नाइन यूरो आप लोगों को पे करना पड़ेगा मेंटेनेंस फी एंड प्लस इसमें आप लोगों को पेमेंट कार्ड भी मिल जाएगा। इसका भाई कार्ड का यूज करके आप डिजिटली या फिजिकली कार्ड यूज कर सकते हो, प्लस उसे कैश विड्रॉ भी कर पाओगे। उससे नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे 19 यूरो आप लोगों को पे करना पड़ेगा जो स्टैंडर्ड है। यहाँ पे फ्री अकाउंट रहेगा, नो हिडन फी, यहाँ पे सब कुछ आप लोगों को फ्री यहाँ पे दिया जाएगा और भी यहाँ पे फीचर्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा यहाँ पे आप अपना ये वाला अकाउंट इस पे क्लिक करके ओपन कीजिए। एंड यहाँ पे देख लीजिए व्यू ऑल बेनिफिट पे आप क्लिक करके और भी इसका बेनिफिट भाई दे सकते हो और भी इसका बेनिफिट के बारे में भाई इंक्वायरी कर सकते हो। सो जैसे कि हम इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख लीजिए कुछ इस तरह का भाई कार्ड का लोगो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, कार्ड का लुक फर्स्ट लुक आप बोल सकते हो। यहाँ से अप्लाई नाउ पे क्लिक करके भाई अप्लाई कर सकते हो। एंड नीचे में आप स्क्रॉल करोगे तो इसके बारे में बताया गया ओपन करते वक्त आप लोगों को क्या क्या यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, कितने स्टेप में ओपन कर सकते हो। फर्स्ट आप लोगों को अपना इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करके, एंड उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपना सबमिट करना पड़ेगा। फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे केवाईसी रहेगा वो वेरीफाई करना पड़ेगा, जैसे कि वीडियो केवाईसी आप लोग को अपना डॉक्यूमेंट जो दोगे and personal information video KYC में जो पूछा जाता है वही आप लोगों को यहाँ पे बताना पड़ेगा। एंड नीचे में आप लोगों को अकाउंट अप्रूवल का ऑप्शन मिल जाएगा, आपका कार्ड यहाँ पे कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। अब रह गया कि भाई इसको हम अगर ओपन करते हैं हमें क्या क्या यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। सो अप्लाई नाउ पे हम क्लिक करेंगे, अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद देखते हैं क्या इंटरफेस आता है। बेसिकली मेरे को भी नहीं पता इसमें क्या क्या आप लोगों को फील करना पड़ेगा। सो, सबसे पहले तो यहाँ पे देख लीजिए आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे बताया जा रहा है प्लीज सेलेक्ट आपका अकाउंट। सो मैं जैसे मैंने बताया पर्सनल अकाउंट एंड उसके बाद यहाँ पे आप कौन सा पैकेज लेना चाहती हो। सो यहाँ पे स्टैंडर्ड पैकेज लेंगे जो हमारा ये बिल्कुल फ्री रहेगा, हमें इसमें एक रुपये भी नहीं देना है। एंड उसके बाद नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं, उसके आगे का इंटरफेस यहाँ पे सेकंड स्टेप पे आ जाएंगे। सेकंड स्टेप में आप लोगों को यहाँ पे देख लीजिए बताया जा रहा है अपना यहाँ पे नाम, email ID, address, city and यहाँ पे कंट्री वो सेलेक्ट कर लेना है। प्लस आप लोगों को यहाँ पे पासपोर्ट नंबर यहाँ पे आप लोग को देना पड़ेगा। ये सबसे बड़ा भाई वीक पॉइंट यहाँ पे हमें देखने को मिल चुका है, क्योंकि भाई सब लोगों के पास भाई पासपोर्ट नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे पासपोर्ट नंबर रिक्वायर्ड है। यहाँ पे देख लीजिए रेड कलर में स्टार मार्क है, सो आप लोगों को पासपोर्ट नंबर फिल करना पड़ेगा। सो भाई हमारे पास तो पासपोर्ट नहीं है, सो इस वजह से इसमें अकाउंट ओपन हम नहीं कर पाएंगे। बाकी यहाँ पे इंडियन से रहने वाले हो तो अपना नेशनल यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो एंड यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर अपना यहाँ पे फिल कर देना है। प्लस यहाँ पे आप लोग को बताया जरा कम्युनिकेशन चैनल यहाँ पे आप सेलेक्ट करके भाई इस पर क्लिक कर सकते हो, जैसे कि आपका व्हाट्सअप नंबर वगैरह, तो यहाँ पे मैं व्हाट्सअप नंबर देना चाहूँगा, सो यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर मैं फिल कर दूंगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर पर फिल करना है, प्लस यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर सेलेक्ट करके यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर फिल कर सकते हो, नोटिस में छोड़ सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। एंड ये दोनों टिक मार्क कर देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे आप क्लिक करोगे आगे के डिटेल में जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि भाई आगे आप लोगों को वीडियो केवाईसी के लिए बताया जाएगा एंड आप अपना वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेना। जो भी इन्फॉर्मेशन आप इसमें फिल करोगे वही इन्फॉर्मेशन भाई वीडियो केवाईसी में पूछा जाता है एंड आपका अकाउंट जो है सक्सेसफुल भाई ओपन हो जाएगा। बट यहाँ पे भाई प्रॉब्लम आ चुका है, पासपोर्ट नंबर पूछा जा रहा है। सो भाई पासपोर्ट तो सबके पास नहीं होता है। सो मैं यही बोलूँगा भाई इन बैंक वालों को कि भाई आप अपना यहाँ पे आईडी वेरिफिकेशन का थोड़ा सा प्रोसेस चेंज कीजिए। यहाँ पे नेशनल आईडी भाई सिर्फ पासपोर्ट नहीं, ड्राइविंग लाइसेंस या वोटर आईडी कार्ड भी आप मेंशन कर सकते हो, बट इन लोगों ने सिर्फ पासपोर्ट ही मेंशन किया है।
सो I don't know ऐसा क्यों, किस रीजन से मेरे को भी नहीं पता, लेकिन भाई इसके आगे तो मैं बता नहीं सकता। लेकिन जो भी भाई प्रोसेस था सब कुछ मैंने यहाँ पे बता दिया, आगे क्या इंटरफेस आप लोग का आएगा सब कुछ क्लियर कर दिया। एंड उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन करोगे तो आपका यूजर नेम पासवर्ड यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो एंड आपको ईजी तरीके से कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। आपका यूजर नेम पासवर्ड जैसे ही आप यहाँ पे अकाउंट ओपन करते हो आप लोग को देखने को मिल जाएगा। एंड इंटरनेट बैंकिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पे देख लीजिए, ऑनलाइन मोबाइल बैंकिंग या ऑनलाइन ओपन पे क्लिक करके भी आप यहाँ से ओपन कर सकते हो। सो होप आप लोगों को जो भी भाई मैंने बताया वो सब इन्फॉर्मेशन समझ में आ चुका है कैसे अकाउंट ओपन करना है। लेकिन भाई प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पासपोर्ट से ही आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो होप भाई मैंने जितना भी आप लोगों को डिटेल दिया सब कुछ आप लोगों को समझ में आ चुका है। एंड आपको इसके रिलेटेड में कोई भी क्वेश्चन आता है नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं रिप्लाई कर दूंगा। सो वीडियो पसंद आए लाइक एंड शेयर कर देना एंड चैनल पर फर्स्ट टाइम आए भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहेगा। सो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।